तो दोस्तों, क्या अटलांटिस वाकई में था? चलो आज इस रहस्य में गोता लगाते हैं और पता लगाते हैं कि क्या यह खोया हुआ शहर सच में कहीं था या बस एक कहानी। सबसे पहले अटलांटिस का जिक्र हमें मिलता है ग्रीक दिग्गज प्लेटो की किताबों में, करीब 360 ईसा पूर्व। उन्होंने अटलांटिस को एक बहुत ही तरक्की याफ्ता और ताकतवर सभ्यता बताया जो अपने जमाने से कहीं आगे थी। लेकिन कहते हैं कि एक जबरदस्त कुदरती आफत आई और यह शहर समुद्र में समा गया। अब सवाल यह है कि क्या प्लेटो की कहानी बस एक मनगढ़ंत किस्सा थी या फिर उसमें कुछ सच्चाई भी है? कुछ इतिहासकारों का मानना है कि प्लेटो ने इस कहानी के जरिए कोई सीख देने की कोशिश की। वहीं कुछ लोग सोचते हैं कि शायद प्लेटो ने किसी असली शहर का बयान किया होगा। अगर बात करें सबूतों की, तो अभी तक ऐसा कोई पक्का सबूत नहीं मिला जो अटलांटिस के होने की गवाही दे। लेकिन दुनिया में कई जगहें बताई गई हैं जहां अटलांटिस हो सकता है, जैसे कि भूमध्य सागर, अटलांटिक महासागर और यहां तक कि अंटार्कटिका भी। कुछ खोजों के मुताबिक अटलांटिस शायद सेंटोरिनी द्वीप के पास कहीं हो सकता है। यह द्वीप एक भयानक ज्वालामुखी के फटने से तबाह हो गया था, जिसने पूरे इलाके में भारी डिस्ट्रॉयडी मचाई। इस घटना से प्लेटो की कहानी के कई हिस्से मिलते जुलते हैं। तो फिर क्या अटलांटिस सचमुच था? इतिहास में ऐसे कई अनसुलझे रहस्य हैं जिनके जवाब आज भी तलाशे जा रहे हैं। अटलांटिस उन्हीं मिस्ट्रीजों में से एक है जो हमें यह सोचने पर मजबूर करता है कि क्या हम वाकई अपनी पुरानी सभ्यताओं के बारे में सब कुछ जानते हैं। इस कहानी की सबसे मजेदार बात यह है कि यह हमें अपनी ही सभ्यता के भविष्य के बारे में भी सोचने पर मजबूर करती है। क्या एक दिन हम भी अटलांटिस की तरह इतिहास के धुंधलके में खो जाएंगे? आपको क्या लगता है? क्या आपको यकीन है कि अटलांटिस सच में था? इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अपने विचार कमेंट में बताएं। शुक्रिया।